दोस्तों, हम कोई भी फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल एक्सपर्ट नहीं है। इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दें कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी इंटरनेट के थ्रू ली गई है और ये सारी की सारी हमारी पर्सनल रिसर्च स्टडी है। इस वीडियो में स्पॉन्सर कंटेंट भी हो सकता है, तो जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें उससे पहले आपको यही सजेस्ट करेंगे कि आप अपनी तरफ से भी सारी स्टडी और रिसर्च को कर लीजिए, उसके बाद ही कोई इन्वेस्टमेंट करें। इस वीडियो को देखने के बाद आपके द्वारा की गई कोई भी इन्वेस्टमेंट, लीगल इंजरी या फिर ट्रेडिंग के प्रॉफिट या लॉस दोनों की हमारी कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पस और एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाया गया है। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं TECHNICAL ANALYSIS को, साथ ही यहाँ पे देखेंगे ढेर सारी क्रिप्टो एनालिसिस को, जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है। तो वीडियो को शुरू से आगे पूरा जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर अभी तक आपने TECHNICAL ANALYSIS के कोर्स में एनरोल नहीं करा है, आप सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, मार्केट में स्ट्रैटेजीज बिल्ड करके प्रॉपर तरीके से ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस कोर्स को सीखने के बाद केवल आप क्रिप्टो में ही नहीं बल्कि फॉरेक्स में, कमोडिटी में, स्टॉक में, यानी कि सभी की सभी फाइनेंशियल मार्केट में ईजी तरीके से ट्रेडिंग यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी दोस्तों, अगर आप सिग्नल ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर आप कोर्स में इंटरेस्टेड है तो आप डायरेक्टली मुझे नीचे दी गई मेल आईडी pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर या फिर नीचे दिए गए Telegram address at the CryptoVel के ऊपर, इन दोनों में से कहीं पे भी क्लिक करके अप्लाई वहाँ पे आप कर सकते हैं और बाकी डिटेल्स भी वहाँ पे ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, चलते अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे, जानते हैं कि मार्केट हमें यहाँ पे क्या दिखा रहा है एंड आज की न्यूज़ यहाँ पे क्या है। सो फाइनली दोस्तों, हम आ चुके हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर। यह है bitcoin bitmex का चार्ट जो कि हम हमेशा से लेते हैं। फिलहाल में जो bitcoin है उसने अपना असेंडिंग ट्रायंगल का जो ब्रेकआउट है वो बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कर चुका है और इसके हिसाब से अगर आप हाइट की बात करते हैं तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो हाइट का क्राइटेरिया है वो 11,300 के आसपास है। फिलहाल में जो प्राइस है वो थोड़ा सा क्रैश हो रहा है। ऑब्वियसली बात है, हमें थोड़ा बहुत तो करेक्शन देखने को मिलता है जब भी मार्केट अपसाइड जाता है, बट स्टिल जो मार्केट है वो अभी भी अपसाइड में है। और यहाँ पर अगर हम प्रीवियस दो पॉइंट के हिसाब से बात करें तो ये पॉइंट एक डाउन ट्रेंड को इंडिकेट कर रहे हैं, यानी कि अगर प्राइस किसी भी कंडीशन में इस एरिया से वापस बाउंस होता है तो मार्केट यहाँ पे 11,500 के लेवल से या तो फिर से रिजेक्ट हो सकता है या फिर इसको ब्रेक करके अप साइड में जा सकता है, जहाँ पे कि हम इस पैटर्न को as a pump and dump pattern की तरह यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये दो तीन वेज हैं फिलहाल में। फिलहाल में तो मार्केट में आपको ज़्यादा क्लियरिटी देखने को नहीं मिल पाएगी, बट ऑब्वियसली ज़्यादा चीज़ ये है कि मार्केट एक बार रिटेस्ट करने नीचे की तरफ दस या छः सौ के लेवल को आ सकता है और ये लेवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे होगा क्योंकि ये लेवल अगर किसी भी कंडीशन में ब्रीच हो जाता है तो यहाँ पे मार्केट वापस से बियर मार्केट में निकल जाएगा। आप लोग इसको अलग अलग तरीके से ड्रॉ कर सकते हो। कुछ लोग यहाँ पे चैनल को ड्रॉ कर सकते हैं या फिर लाइक अ बियर फ्लैग या फिर आप यहाँ पे राइजिंग वेज बना सकते हो। लेकिन आपको ये देखना होगा कि मार्केट यहाँ पे इस पॉइंट पर आके क्या करता है जो कि 10 या 600 का है और ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा bitcoin के लिए। अगर यहाँ से मार्केट किसी भी कंडीशन में हमें अपसाइड में मिलता है तो मार्केट ऊपर 11,500 को हिट करने जाएगा, जहाँ से फिर अगर मार्केट वापस करेक्शन लेता है तो वो एक हेल्दी करेक्शन यहाँ पे हम लोग ले सकते हैं। बाकी अगर दोस्तों इंडिकेटर के हिसाब से बात किया तो ईएमए रिबन की फिलहाल में प्राइस ऊपर चल रहा है और जैसे कि हम सभी को पता है कि जब ईएमए रिबन के ऊपर प्राइस चलता है तो उसको वहाँ पे सपोर्ट मिलता है और अगर ये सपोर्ट यहाँ पे कंटिन्यू रहता है कल की डेली क्लोजिंग के अंदर तो डेफिनेटली जो प्राइस है हमें वो ऊपर जाता हुआ मिल सकता है शॉर्ट टर्म के टारगेट्स में। आरएसआई की दोस्तों बात, सॉरी मैकडी की यहाँ पे बात करी जाए तो मैकडी थोड़ा सा बियरिश है। आप क्लियरली देख सकते हो कि हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है और इसी तरीके का सेलिंग प्रेशर अगर बना रहता है तो प्राइस नीचे की तरफ ड्रॉप डाउन कर सकता है, जो कि हम लोगों ने यहाँ पे ऑलरेडी ड्रॉ करा था ये चैनल, जहाँ पे कि प्राइस नीचे की डायरेक्शन में आके हिट एक बार यहाँ पे कर सकता है। देन उसके बाद अगर प्राइस वापस से रिकवरी करता है तो हमें प्राइस अपसाइड में जाता हुआ मिल जाएगा। आरएसआई में भी सेम चीज़ है और जो हम लोगों ने वन डे के अंदर लाइन ड्रॉ करी थी, हो सकता है उसका एक रिटेस्ट हमें देखने को मिले कुछ इस तरीके से और फिर प्राइस यहाँ पे थोड़ा साइड वेज में होता हुआ ऊपर की तरफ यहाँ पे निकल सकता है। तो आपको ये थोड़ी सी चीज़ जिसके ऊपर ध्यान देना होगा क्योंकि bitcoin का मार्केट थोड़ा चॉपी चल रहा है। I know ये चीज़ें बोरिंग है, बट हमें इसके लिए वेट करना होगा कि अगर इसका एक क्लियर डायरेक्शन में मिलता है तो हम ज़्यादा अच्छे से ट्रेड यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट तो बात करते हैं सेमी फ्यूचर के गैप्स के बारे में। तो फिलहाल में सबसे ज़्यादा फेमस जो गैप है वो है 9600 का, जो कि अभी तक यहाँ पे फिल नहीं हुआ है और मोस्ट प्रोबेबली एक या दो दिन में यहाँ पे एक नया गैप भी बन जाएगा। तो अगर कल तक प्राइस नीचे के ऊपर चले जाता है तो यहाँ पर हमें एक और नया गैप देखने को मिलेगा जो कि 11000 से 11200 या 400 के बीच में आ सकता है। तो फिलहाल में जो अभी हमारे पास गैप है वो 9600 का है, जिस पे हमारा पूरा फोकस है और जहाँ पे हम लोग यही एक्सपेक्ट करें कि मार्केट किसी भी कंडीशन में अगर इस तरह ऊपर भी जा रहा है तो एक बार नीचे आके फिर मार्केट रिकवरी यहाँ से स्टार्ट कर सकता है। तो जो दस या छः सौ का लेवल है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको आपको देखना होगा कि मार्केट वहाँ पे किस तरह बिहेव करता है। नेक्स्ट दोस्तों बात किया तो यह है दोस्तों bitcoin का डोमिनेंस, और जैसे कि हम लोगों ने इसको लास्ट टाइम भी यहाँ पे नोट करा था, ये एक चैनल के अंदर चल रहा है जहाँ पे एक डबल बॉटम था और आप देख सकते हो कि हमारा जो टारगेट था वो पर्टिकुलरली हिट करने के बाद वापस से जो डोमिनेंस का प्राइस है या आप कह सकते हैं डोमिनेंस का जो परसेंटेज है वो चैनल के अंदर आ चुका है, जो कि एक अल्ट्स के लिए तो थोड़ा सा बेहतर यहाँ पे चीज़ हो सकती है, बट bitcoin यहाँ पे सफ़र इससे करने वाला है। तो हमें ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस बार जो bitcoin का डोमिनेंस है वो किसी भी कंडीशन में इस लेवल को ब्रीच कर जाए, जो कि इसके लिए अभी रेजिस्टेंस बना है sixty two dollar, sixty two percent के आसपास। तो अगर ये यहाँ पे ब्रीच होता है तो ही हमें bitcoin का डोमिनेंस बढ़ता हुआ मिल सकता है और उस केस में फिर अगला हम 64 से लेके लगभग 69 तक प्लान कर सकते हैं। नहीं तो अगर ये करेक्शन अंदर की तरफ वापस रह जाता है, एक दो दिन तक अगर यहीं पर ट्रेड होता है तो वापस से नीचे की तरफ लगभग 58% या फिर 59% के रेंज के बीच में आ सकता है, जो कि अल्ट के लिए बेहतर होगा, लेकिन bitcoin यहाँ पे थोड़ा सा मोमेंटम लूज कर जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों इथेरियम, और इथेरियम के अंदर भी हम लोग बहुत टाइम से इस तरीके का एक बियर पैटर्न देखने को मिल रहा है, चाहे आप इसको राइजिंग वेज की तरह ले लें, थोड़ा सा आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। फिलहाल में यहाँ पे जो लेवल था ये ब्रेक हो गया है और थोड़ा सा हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है, बट स्टिल जो इथेरियम है वो ज़्यादा बुलिश है एज कंपेयर टू bitcoin. तो चांसेस थोड़े हैवी रहेंगे कि जो मार्केट है वो एक लास्ट टच करने के लिए मार्केट अपना यहाँ इस पॉइंट तक जाए जो कि 417 के आसपास है। फिर यहाँ से जो भी डिसीजन रेंज होती है वो हमें देखने को मिल सकती है, जिससे कि हम डिसाइड करेंगे कि मार्केट जो है वो किस डायरेक्शन में ज़्यादा जाने के चांसेस हैं। इसके साथ बात करें तो जो मैकडी है वो थोड़ा सा फोर ओवर में बुलिश है। आरएसआई ऑलमोस्ट थोड़ा सा डाइवर्जेंस जैसे क्रिएट तो कर रहा है, लेकिन अभी ज़्यादा यहाँ पे हम कह नहीं सकते, बट जो मार्केट है वो थोड़ा सा डाउनवर्ड में आया है। फिलहाल में यहाँ पे जो ये लेवल है ये ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है और अगर ये ब्रेक होता है तो इथेरियम यहाँ से शूटअप ले सकता है। वहीं पे वन डे की बात करें तो मैकडी बुलिश है और इसके साथ वन डे में हमें प्राइस को भी बुलिशनेस देखने को मिल रही है। फिलहाल में यहाँ पे जो लेवल अगर हम लोग देखा जाए तो लगभग लगभग वो 408 के ऊपर का ही लेवल है, जिसको ब्रेक होना इंपॉर्टेंट रहेगा डेली के अंदर। अगर वो डेली में ब्रेक होता है तो मार्केट आगे की तरफ मोमेंटम यहाँ पे दे सकता है। नेक्स्ट वन की दोस्तों बात करें तो ये है लाइट कॉइन, जो कि स्टिल अभी एक साइडवेज के अंदर फंसा हुआ है, जिसको कि हमने पहले भी ड्रॉ करा था। आप चाहे तो इसको थोड़ा सा ब्रॉड यहाँ से कर सकते हैं, जब तक ये अपर लेवल 52 डॉलर का ब्रेक नहीं होता या फिर नीचे का 46, तब तक यहाँ पे डिसीजन लेना थोड़ा सा टफ रहेगा। हाँ, हालांकि आप सपोर्ट और रेजिस्टेंस को थोड़ा ट्रेड कर सकते हो, बट अगर वो ब्रेक होते हैं तो उसके बाद ज़्यादा अच्छी कंडीशन हमें देखने को मिल पाएगी। आर एस आई मैकडी की बात करें तो मैकडी थोड़ा सा पे बियरिश लग रहा है, यहाँ से क्रॉसओवर नीचे की तरफ हो सकता है। आर एस आई में भी सेम सिनेरियो है, क्योंकि लाइट कॉइन लगभग bitcoin को ज़्यादा फॉलो करता है, बट वन डे यहाँ पे थोड़ा सा बुलिश है, जब तक कि वन डे फोर्टी परसेंट के नीचे आर एस आई को नहीं लाता। और मैकडी का भी ऑल ओवर यहाँ पे क्रॉस हो चुका है, जो कि यहाँ पर एक बुलिश सिम्टम दे रहा है। लेकिन इनके लिए bitcoin को, इथेरियम को और लाइट कॉइन को एक साथ निकालना इंपॉर्टेंट है। बिना इसके आप कह सकते हैं कि जो मार्केट है वो साइड में ही यहाँ पे पड़ा रह सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों चेन लिंक, जो कि ऑब्वियसली हमने पहले भी बात करी थी कि एक बियरिश सिनेरियो के अंदर चला गया है एंड स्टिल जो मार्केट है चेन लिंक का वो स्टिल बियरिश लग रहा है। जब तक ये मार्केट 11.5 डॉलर के ऊपर आके सस्टेन नहीं करता तब तक चांसेस है कि मार्केट नीचे आके 8.7 डॉलर को हिट यहाँ पे कर सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों binance कॉइन, जो कि आई थिंक आप सभी लोग बुलिश होंगे, बट अब क्योंकि ये कॉइन यहाँ पे बियरिश हो चुका है तो हमें थोड़ा बियरिश सिनेरियो पे भी सोचना होगा, जहाँ पे ये कॉइन नीचे की तरफ लगभग आ सकता है ट्वेंटी फोर डॉलर, तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना होगा। अगर यहाँ पे प्राइस किसी भी केस में ट्वेंटी नाइन डॉलर को ब्रेक करता है देन वापस हम लोग थर्टी थ्री डॉलर तक का मार्क देख सकते हैं, लेकिन स्टिल जो भी करेक्शन यहाँ पे चल रहा है वो इसको ट्वेंटी फोर डॉलर तक नीचे की तरफ यहाँ पे ला सकता है। आप चाहे इसके मैकडी की बात करें या आरएसआई की बात करें, दोनों ही हमें यहाँ पे बेरिश देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों जो हमारे पास कॉइन है यह है दोस्तों डॉट कॉइन, जो कि स्टिल यहाँ पे बुलिश है। अगर आप इस लाइन को थोड़ा सा मोमेंटम लेते हैं तो यहाँ पे आपको एक वेज के अंदर देखने को मिल जाएगा। एंड जैसे कि मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि डॉट के अंदर हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा 4.8 डॉलर का ब्रेक होना, या फिर अपर लेवल पे अगर आपको ट्रेड करना है तो लगभग लगभग 5.6 डॉलर का ब्रेक होना। इन दोनों के ब्रेक के बाद से ही आप कहीं ना कहीं इसमें ट्रेड कर सकते हैं, तो ज़्यादा कॉशियस रहें और इसको देखने के बाद ही ट्रेड करें कि मार्केट किस डायरेक्शन में यहाँ पे जाता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों ऑन्टोलॉजी, जो कि फिलहाल मैं इसको तोड़ चुका है तो मैं इसको यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पे अगर बात करें इस बेस से तो यहाँ पर हमें एक अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिल रहा है ऑन्टोलॉजी के अंदर। तो ऑन्टोलॉजी अगर किसी भी केस में इस वाले सपोर्ट को ब्रीच कर देता है जो कि 0.77 का है, तो मार्केट यहाँ पे करेक्शन ले सकता है लगभग नीचे 0.68 के लेवल तक। बाकी अगर इसको होल्ड करता है तो वापस से प्राइस पुशअप करेगा जो कि 0.88 और 0.98, ये दो लेवल्स हम लोग ऐसा टारगेट यहाँ पे लेके चल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों एक्सआरपी कॉइन जो कि स्टिल यहाँ पे सफर कर रहा है इस ट्रायंगल के अंदर। अभी तक इसका कोई क्लियर ब्रेकआउट नहीं हुआ है, तो यहाँ पर अगर आपको कोई ब्रेकआउट मिलता है और प्रॉपरली वहाँ पे प्राइस थोड़े टाइम तक रुकता है, देन हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं आगे का टारगेट 0.26। लेकिन यहाँ पे अगर कोई भी रिजेक्शन मिलता है, कल डेली क्लोजिंग भी अगर बियरिश होती है तो मार्केट सीधे तोड़ के इसके बेस पे गिरेगा जो कि 0.23 का यहाँ पे हो सकता है। और अगर इसकी हाइट कंप्लीट करने चाहता है तो इसके बॉटम एरिया 0.22800 तक भी यहाँ पे ड्रॉप कर सकता है। बस स्टिल एक्सपेक्टेशन है कि मार्केट थोड़ा सा इसको टच करने ऊपर जाए, लेकिन उसके लिए कंपलसरी है कि मार्केट 0.225500 को ऊपर की तरफ ब्रेक करे। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों नियो, जो कि और ज़्यादा बुलिश यहाँ पे हो चुका है। फिलहाल में रेजिस्टेंस को बहुत बार ये स्मैश कर चुका है और जिस तरीके से नियो में हमें यहाँ पे ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, लगभग लगभग हम अगर पेरेंट के हिसाब से बात करें तो इसका बुलिश टारगेट लगभग 24 डॉलर है। और अगर आप इसको एज अ बुल फ्लैग की तरह भी यहाँ पे ट्रीट कर सकते हैं तो यहाँ पे जो टारगेट हमें निकल के आ रहा है वो है लगभग 26 डॉलर का। तो फिलहाल में इसका ब्रेकआउट हो गया, लेकिन कंफर्मेशन में भी एक घंटा सोलह मिनट बाकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो टाइम चल रहा है। अगर वो कंफर्मेशन मिल जाता है और मार्केट प्रॉपरली इसके ऊपर ब्रेक कर लेता है तो आपको यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम देखने को नियो में मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों ईओएस, जो कि स्टिल यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा है एक्सआरपी जैसा। तो 2.8 डॉलर के ऊपर हम आने का वेट करते हैं ताकि हम बुलिश हो सकें, या फिर 2.6 डॉलर के नीचे जाने का वेट करते हैं ताकि हम यहाँ पे बेरिश हो सकें। तो हमें यहाँ पे वेट ही करना पड़ेगा, फिलहाल में कोई दूसरा ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे अभी नहीं है। इसके बाद दोस्तों जो लास्ट कॉइन है वो है दोस्तों bitcoin कैश। bitcoin कैश की थोड़ी सी हाइप बनी थी जो कि हल्विंग के कारण यहाँ पे हो सकती है, बट चांसेस यही है कि थोड़ा जब तक bitcoin कैश इस लेवल को ब्रेक नहीं कर देता है, जिसको ये बार बार टच करके यहाँ से ड्रॉप हो रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि मार्केट इसको अप साइड में ब्रेक कर सकें। यहाँ पे बात करें तो फिलहाल में bitcoin कैश को एक थोड़ा सा सपोर्ट यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएगा। तो अगर यहाँ पे कोई भी हमें लेवल मिलता है बनता हुआ, या फिर मार्केट जो है वो यहाँ पे एक दिन और सस्टेन करता है, तो ही मार्केट यहाँ पे अप ट्रेंड अपना चालू करेगा, नहीं तो मार्केट वापस इस एरिया में आके गिरेगा जहाँ पे कि हम एक्यूमुलेशन को देख सकते हैं। पर इसकी जिस तरह हाइप बनने की पॉसिबिलिटी है उसमें यही श्योरिटी थोड़ी हो सकती है कि मार्केट इसको प्रॉब्लम ब्रेक करे और इसका जो हाई है लगभग 270 डॉलर उसको टेस्ट करने के लिए यहाँ पे जा सकता है। तो इसका जब भी ब्रेकआउट हमें मिलता है लगभग 242 डॉलर के ऊपर, देन हम इसको ट्राई यहाँ पे कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के सारे कॉइन यहाँ पे हो चुके हैं। आप चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों न्यूज़ आ रही है इथेरियम की तरफ से, और आप सभी को शायद पता होगा अनस्टॉपेबल डोमेन्स के बारे में। ये उनकी वेबसाइट है जहाँ पे कि आप कोई भी डोमेन सर्च कर सकते हो। लाइक जैसे अगर मैं करता हूँ ऐप बिल्ट, कोई भी एक डोमेन आप सर्च कर सकते हो। जैसे कि हम लोग यहाँ पर आ, सर्च करते हैं I think GoDaddy के ऊपर डॉट कॉम या उसका, तो उसी तरह आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो जहाँ पे आपको डॉट क्रिप्टो या फिर डॉट जिल यहाँ पे मिलता है, जो कि आपको डॉलर्स में मिलते हैं। आप चाहो तो इनको अपने लिए बुक कर सकते हो और फ्यूचर में किसी और को सेल भी करके अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हो। आपको ऐसा कोई सा एक कह सकते हैं कि जो डोमेन है वो ढूंढना होगा। फिलहाल में इन लोगों ने क्या करा है कि इन लोगों ने यहाँ पे अब EMAIL सिग्नेचर को भी यहाँ पे चालू कर दिया है। अगर आप डॉट क्रिप्टो एक्सटेंशन जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था ये वाला, अगर आप इसको होल्ड करते हो तो यहाँ पे आप, आप जो भी EMAIL करोगे वो यहाँ पे साइन के साथ भेज सकते हो, जिसके अंदर की इथेरियम की प्राइवेट की कंट्रोल यहाँ पे होने वाली है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलने वाला है कि अगर आप किसी को EMAIL भेजते हो और उसके अंदर ये प्राइवेट की का साइन रहने वाला है तो उससे उसको सामने वाले पर्सन को पता रहेगा और ये गारंटी रहेगी कि आप ही ओरिजिनल ओनर हो इस डोमेन के जिन्होंने ये चीज़ भेजी है। और जो मार्केट में ये फेक चीज़ें चलती हैं कि कोई भी किसी के भी नाम से चीज़ें भेज देता है वो यहाँ पे कम हो जाएंगी या फिर हम कह सकते हैं कि वो बहुत हद तक ख़त्म यहाँ पे हो जाएंगी। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें कि जितने भी EMAIL की सर्विस है ये डिसेंट्रलाइज नहीं है, तो ये एक सेंट्रलाइज सिस्टम है, बट हो सकता है कि आने वाले टाइम में ये लोग इसको डिसेंट्रलाइज कर दें, बट जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये सारा के सारा काम इथेरियम बेस पे होगा, तो इथेरियम की जो यूज़ केसेस हैं या फिर जो आने वाली पॉपुलरिटीज़ हैं वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ेंगी और अनस्टॉपेबल डोमेन भी यहाँ पर इसी तरीके से काम कर रहा है। इसको कोई रोक नहीं सकता, इसलिए इसका नाम अनस्टॉपेबल डोमेन है, इसको सेंसरशिप नहीं करा जा सकता है इसकी वजह से। बाकी आप इसको चेकआउट कर सकते हो, अगर आप अपना खुद का डोमेन यहाँ पे बिल्ड करना चाहो तो जाके आप उसको बिल्ड यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है यहाँ पे bitcoin की ATM की तरफ से, और bitcoin के जो ATM है वहाँ पे 87% पिछले पास्ट ईयर्स के अंदर यहाँ पे ग्रो हुआ है और टोटल यहाँ पे अब 10,000 ग्लोबल ATM यहाँ पे लग चुके हैं। अगर हम लोग बात करें कि ATM में क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हुई हैं तो लगभग 5336 का जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पे सितंबर तक बनाया गया है, यानी कि इस पूरे साल में यहाँ पे 5336 ATM नए यहाँ पे लगे हैं और पिछले बार से ये जो आंकड़ा है ये थोड़ा सा बढ़ के यहाँ पे आया है। फिलहाल में अगर कॉइन ATM रेडार के हिसाब से यहाँ पे बात किया तो दस हज़ार चौदह ATM यहाँ पे लग चुके हैं, जो कि 71 कंट्रीज़ के अंदर है, जो कि bitcoin और अल्ट कॉइन को कैश के साथ डील करने के लिए यहाँ पे अलाउ करते हैं। यूनाइटेड स्टेट की बात करें तो सात हज़ार आठ सौ ATM आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। कनाडा में एट सिक्सटी नाइन मशीन्स मिल जाएंगी, जो कि bitcoin, Ethereum, Dash, Litecoin, Zcash, Monero, Dogecoin, Tether और XRP को सपोर्ट करती है। हालांकि ये फिगर नेगेटिव भी क्या है जो कि ऑस्ट्रिया के अंदर गया हुआ है, तो यहाँ पे थोड़ा सा इस पर वर्कआउट होना चाहिए। अगर ये कंपनी ध्यान दे तो I think यहाँ पे भी ऑस्ट्रिया के अंदर काम थोड़ा तेज़ी से हो सकता है। बट ये अच्छा लगा जान के कि जो ATM से bitcoin के वो ग्लोबली यहाँ पे बढ़ रहे हैं। आने वाले टाइम में जितना ज़्यादा ईजी काम होगा उतना ही ज़्यादा इसका मास एडॉप्शन भी यहाँ पे जल्दी होगा। नेक्स्ट दोस्तों खबर आ रही है यूनिस्वैप की तरफ से, और यूनिस्वैप ने दोस्तों आज अपना नया टोकन यहाँ पे लॉन्च करा था जो कि बहुत सारे लोगों को फ्री मिला है। इवन that मैंने सुबह इसके लिए वीडियोस भी बनाई है, अगर आपने चेकआउट नहीं करी तो जाके चेकआउट करो। मैंने दो वीडियोस बनाई थी, एक में आपको बताया था कि आप किस तरह प्रोसेस कर सकते हो और उसके बाद दूसरा मैंने एक लाइव सेशन करा था जिसमें आपकी जो क्यूरीज हैं उनको भी मैंने वहाँ पर टेकल डाउन करा है, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हो। तो फिलहाल में थर्टीन थाउजेंड डीफाई के यूजर्स ने इसके लिए यहाँ पे क्लेम करा है। और मैं एक चीज़ बता दूँ कि जिस भी पर्सन ने एक सितंबर से पहले इस यूनिस्वैप प्लेटफॉर्म को यूज़ करा होगा किसी भी वे में या किसी भी अमाउंट में, वो ही यहाँ पे एलिजिबल हो पाएगा इन यूनिस्वैप टोकन्स के लिए। अगर आप उसके बात करें या फिर आप सोचो कि मैं एक नया अकाउंट बना के कर लूँ तो नहीं, आपको ये नहीं मिल पाएगा। लेकिन आपके लिए एक अच्छी खबर ये है कि आप यूनिस्वैप टोकन को माइन कर सकते हो और binance ने इसको लिस्ट कर लिया है तो आप वहाँ जाके ट्रेड भी कर सकते हो। बाकी जिन लोगों को टोकन मिले उन लोगों को बहुत ज़्यादा कॉन्ग्रेचुलेशन कि आपने वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के बीच का जो अमाउंट है वो यहाँ पे फ्री में क्लेम करा है ऐसा एयर ड्रॉप। ऐसे और ज़्यादा एयर ड्रॉप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप यहाँ पे बने रहें। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है यहाँ पे इंडिया के बैन के रिलेटेड, यानी कि इंडिया में जो क्रिप्टो बैन की एक अफवाह उड़ी थी जो कि ब्लूमबर्ग की तरफ से आई थी, यहाँ पे बताया जा रहा है कि वो सभी चीज़ें क्लिक बेट है। जैसे कि मैंने आपको सुबह की लाइव स्ट्रीम में भी बताया था कि ये सारी चीज़ें कोई मतलब नहीं है, सिर्फ ब्लूमबर्ग अपने पैसे कमाने का एक ज़रिया है। तो ये चीज़ें सारे क्लिक बेट है जो कि यहाँ पे लोकल सोर्स यहाँ पे बताते हैं। आप बाकी चीज़ को पढ़ सकते हो इस पूरी डिटेल में। जैसे कि मैंने सुबह भी कहा था कि आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर इंडिया में कोई बैनिंग का सिनेरियो बनता भी है तो गवर्नमेंट आपको आगे से आके बताएगी और उसके बाद भी आपको टाइम देगी कि आप अपने क्रिप्टो को डिस्पोज कर सको। लेकिन फिलहाल में आप सभी को पता है कि जो bitcoin है वो सुडोनोमस है, यानी कि आप उसको देख तो सकते हो कि कितने ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, पर यह पता नहीं कर सकते कि वो ट्रांजेक्शन किसके हैं और किस तरीके के हैं। और जैसे मैंने सुबह ये भी चीज़ बताई थी कि यहाँ पर अभी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं ड्राइव हो पाई है कि वो आपके ट्रांजेक्शन को पूरी तरीके से ट्रैक कर पाए जब तक कि आप किसी एक्सचेंज से ना करें, क्योंकि प्राइवेट वॉलेट्स भी होते हैं जो कि क्रीज में यहाँ पे काम करते हैं और हर बार एक नया वॉलेट का आप एड्रेस जनरेट करके फंड को सेंड या रिसीव भी यहाँ पे कर सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ें, हालांकि इन चीज़ों से घबराने की जरूरत नहीं है। हो सकता है बहुत सारे लोग इस मार्केट में नए आए हों, बट उन सभी के लिए भी एक ही एडवाइस है, जो आप कर रहे हो वो आप करते रहो, आराम से चलने दो, क्योंकि मार्केट जो है ग्लोबल मार्केट वो बहुत तेज़ी से एक्सपांड हो रहा है और इंडिया यहाँ पे बैन करने का मुझे नहीं लगता कि कोई भी सोचेगा। और इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पर जो डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी हैं उन्होंने भी बताया, उन्होंने भी इस चीज़ को सपोर्ट करा है कि अगर इंडिया इस तरीके का कोई भी कदम यहाँ पे उठाता है तो वो एक मैडनेस होगी, यानी कि वो एक सही डिसीजन नहीं होगा। और यहाँ पर वो शायद पार्लियामेंट में इसके अगेंस्ट में बोल सकते हैं, यानी कि जो बिल अगर बैनिंग का कोई आता है और अगर वो आता भी है तो किसके रिपोर्ट पे आएगा ये भी देखना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि last report doctor I think Subhash Chandra Garg की थी, जो कि फ़िलहाल में कमेटी के मेंबर अब नहीं है, तो हो सकता है कि एक नई रिपोर्ट यहाँ पे फॉर्म करी जाए। तो ये देखना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो हम लोगों को ये देखते हैं कि क्या चीज़ हो सकती है। बाकी आपके पास भी आपके राइट्स होते हैं, आप उनको भी अवेल यहाँ पे कर सकते हैं। अगली दोस्तों जो खबर आ रही है दोस्तों आ रही है यूएसए की तरफ से। जैसे कि मैंने कहा कि बाहर का जो वर्ल्ड है वो बहुत ही से bitcoin को अडॉप्ट कर रहा है, तो यहाँ पे जो 49 स्टेट हैं यूएसए की वो सब रेगुलेट कर रही हैं क्रिप्टो फर्म्स को। और रेगुलेट करने का मतलब है कि वो प्रॉपर तरीके से चल सकती हैं, जो कि यहाँ पे आप कह सकते हैं कि conference of state bank supervision के अंदर चलेंगी, जिसमें कि सभी के सभी यूएस बैंक इंक्लूड होंगे जो कि यहाँ पे सर्विसेज प्रोवाइड कराएंगे। और बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर भी वहीं से निकल के आ रहे हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छा खासा काम कर रहे हैं। चाहे फिर आप बात करें माइक्रो स्ट्रेटेजी की, जो कि यहाँ पे bitcoin पे bitcoin खरीदी जा रही है, या फिर आप बात करें ग्रे स्केल की। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है इथेरियम की तरफ से। अगर आप सोचो कि इथेरियम का प्राइस बढ़ेगा तो किन कारणों की वजह से बढ़ेगा, तो उसमें एक सबसे बड़ा कारण है कि 15% जो इथेरियम की सप्लाई वो लॉक है स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के अंदर और bitcoin का डोमिनेंस इस टाइम पे डिक्लाइन हो रहा है। हालांकि इन दोनों के पीछे जो आप कह सकते हैं कोऑर्डिनेशन वो ये है कि जितनी टाइम तक इथेरियम की जो सप्लाई वो लॉक होती जाएगी उतना ही ज़्यादा इथेरियम को बेनिफिट होगा, क्योंकि सेलिंग कम हो जाएगी तो जो बाइंग के लेवल है वो यहाँ पे बढ़ते जाएंगे, जिससे कि प्राइस के अंदर मोमेंटम बनेगा, यानी कि सप्लाई डिमांड का गेम है, सप्लाई कम डिमांड ज़्यादा और प्राइस अप यहाँ पे होता रहेगा। वैसे यहाँ पे बात करें तो जो पाँच परसेंट इथेरियम है वो लॉक है डब्ल्यू इथ में अंदर, यानी कि जो रैप इथेरियम है, और यहाँ पे जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे टोकनाइज हो रहे हैं आगे चल के। यहाँ पे आगे आपको मेकर डाओ, यूनिस्वैप, बैलेंसेस जैसे और भी डीफाई एक्सचेंजेस या फिर हम कह सकते हैं कि डेक्स मिल जाते हैं, जहाँ पे कि आपको कहीं ना कहीं इथेरियम को लॉक करना पड़ता है। आप इसके अंदर भी देख सकते हो कि बैलेंसर के साथ ओवर टाइम स्टेकिंग किस तरीके से बढ़ी है अलग अलग जो प्रोडक्ट है उनके अंदर। तो ये एक अच्छी बात है। और इस चीज़ में अगर आप ध्यान से देखें तो ये पूरा का पूरा जो गेम है उसी तरह लग रहा है जो कि दो हज़ार सत्रह में जब आई सी ओज आए थे, जहाँ पे कि बहुत ज़्यादा रिटर्न मिल रहा था, तो लोग अपने इथेरियम को स्वैप कर रहे थे या फिर इथेरियम के थ्रू यहाँ पे आई सी ओज को खरीदे जा रहे थे, और उस टाइम पे इथेरियम का जो रेट था वो ज़्यादा तेज़ी से भाग रहा था bitcoin के कंपैरिजन में। लेकिन जैसे आईसीओ की हाइप यहाँ पे खत्म होने लगी, वैसे ही लोगों ने अपना जो पूरा का पूरा पैसा है वो bitcoin में कन्वर्ट करने लगे अपने रिस्क को कम करने के लिए, और इस टाइम पे bitcoin एक अच्छी खासी रैली दी थी। तो यही सेम चीज़ें अभी भी चल रही हैं। अब हो सकता है इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाए, लेकिन हम सभी को पता है कि अगर साइकिल चार साल की चल रही है तो यहाँ पर अगले साल हमें बुल मार्केट का टॉप या फिर हम ऑल टाइम हाई देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम लोग आज की आखिरी खबर की बात करें तो दोस्तों वो आ रही है लीब्रा एसोसिएशन की तरफ से। लीब्रा वही है जो कि फेसबुक ने यहाँ पे टोकन बनाया था, बट ये किसी के लिए भी अवेलेबल नहीं है, तो अगर आपको कोई बेच रहा है तो वो स्कैमर है, उससे दूर रहे। यहाँ पे जो लीब्रा एसोसिएशन है उन्होंने हायर कर लिया एच एस बी सी के सी ई ओ को। एच एस बी सी दोस्तों एक बहुत बड़ा बैंक है बाहर के देश में, और उनके सीईओ को यहाँ पे आपके तरह एक्वायर करा गया। ट्वेंटी फाइव ईयर का उनको एक्सपीरियंस है एच एस बी सी बैंक का, जो कि आपको यूरोप के अंदर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, लीब्रा कुछ ना कुछ बड़ा प्लान कर रहा है, तो इस चीज़ों पे ध्यान रखिएगा, जो भी चीज़ें होती हैं जिस भी तरीके से होती हैं। लेकिन ये मैं वापस क्लियर कर दूँ कि लीब्रा अभी कहीं भी अवेलेबल नहीं है। अगर आपको कोई ऑफर करता है तो वो एक स्कैमर है, क्योंकि कंपनी ने अभी तक कोई भी टोकन रिलीज नहीं करा है, ना तो फ्री में ना ही पैसे वाला। और अगर वो कर भी देते हैं आने वाले फ्यूचर में तो इसकी वैल्यू एक डॉलर के बराबर ही रहने वाली है, तो आपको कोई रिटर्न्स के चक्कर में इसमें बिल्कुल भी ना पड़े। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आएगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करेगा। चैनल पे दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर लें ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक have a great day and bye bye.